Bihar में 9 अगस्त तक मौसम विभाग ने भारी बारिश और आकाशीय बिजली का अलर्ट जारी किया है। patna में रविवार शाम से लगातार बारिश का दौर जारी है। नालंदा, भोजपुर, समस्तीपुर, बगहा, जहानाबाद, सासाराम, औरंगाबाद में भी सुबह से ही बारिश हो रही है। बारिश ने इन सभी शहरों में तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। मौसम विभाग patna के अनुसार एक चक्रवातीय परिसंचरण का क्षेत्र दक्षिण Bihar और इसके आसपास बना हुआ है। वहीं मानसून की टर्फ रेखा अमृतसर, यमुनानगर, बरेली, गोरखपुर, patna, मालदाह से होकर मणिपुर तक प्रभावी है। इसके प्रभाव से अगले 24 घंटे के दौरान patna समेत प्रदेश के कई जिलों में झमाझम बारिश के आसार हैं। पूरे Bihar में अभी तक 300.2 एमएम बारिश हुई है। अब तक पाँच सौ बावन दशमलव छह एमएम बारिश हो जानी चाहिए थी। ऐसे में Bihar में इस बार दो सौ बावन दशमलव चार एमएम और छियालीस प्रतिशत कम बारिश दर्ज की गई है। रविवार से patna में बारिश का दौर जारी है। सोमवार को भी patna में सुबह सुबह बारिश हुई। मौसम विभाग की माने तो आज दिन भर patna में बारिश होती रहेगी। 20 से 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलेंगी। इस दौरान अधिकतम तापमान में भी 2 से 4 डिग्री तक की गिरावट दर्ज की जाएगी। वहीं रविवार को राजधानी के कई इलाके में सुबह से ही बादल छाए हुए थे और दोपहर बाद झमाझम बारिश देखने को मिली। रुक रुक कर बारिश दोपहर बाद से रात भर होती रही। रविवार को patna में लगभग 22 मिलीमीटर बारिश हुई। अवरल में आकाशीय बिजली से तीन लोगों की मौत हो गई। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गहरी संवेदना व्यक्त की है। उन्होंने मृतक के परिजनों को चार चार लाख रुपए की मदद का ऐलान किया है। मुख्यमंत्री ने लोगों से अपील की है कि खराब मौसम में पूरी सतर्कता बरतें। खराब मौसम होने पर वज्रपात से बचाव के लिए आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा समय समय पर जारी किए गए सुझावों का पालन करें। खराब मौसम में घरों में रहें और सुरक्षित रहें।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।